Hello friends, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम अंगूर का यूज़ करके उससे ethenol यानी कि alcohol बना के देखेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। तो देख सकते हैं पूरे इंग्रेडिएंट्स के नाम मैंने स्क्रीन पे दिखा दिया है आपको, क्या क्या चीज़ें हमें इसमें लगेगी। तो चलिए आज का जो एक्सपेरिमेंट है हम शुरू करते हैं। I hope कि ये सक्सेसफुल हो जाए। तो चलिए देख सकते हैं मैंने जो ग्रेप्स लिए है उसे अच्छे से धो ले रहा हूँ। इसे अच्छा धोना ज़रूरी होता है ताकि जो ethenol है वो काफ़ी अच्छा बन जाए। तो देख सकते हैं काफ़ी ये क्लीन हो चुका है। तो चलिए इसे मिक्सी में से पीस लेते हैं। ओके ठीक है, तो देख सकते हैं इस तरह से इसे पीसना होता है। चलिए इसे जार में डाल दिया हूँ मैं। बाकी के जो ग्रेप्स है मैंने उससे भी पीस लिया हूँ। ठीक है, अभी हमारा जो पीसना हो चुका है, देख सकते हैं। चलिए अभी हम जो ईस्ट है उसे एक्टिवेट कर लेंगे। जैसे कि आपको पता होगा जो ईस्ट होती है उसका जो काम होता है ग्लूकोज और फैक्टर्स को कलेक्ट करके उसे ethenol और मेथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में प्रोड्यूस करना होता है। तो चलिए इसे एक्टिवेट करने के लिए हम एक स्पून चम्मच ईस्ट ले लेते हैं, यानी खमीर ले लेते हैं। तो ये जो खमीर है आपको बड़ी आसानी से पंसारी की शॉप में मिल जाता है। तो देख सकते हैं मैंने लगभग 30 ml के आसपास इसमें वाटर ऐड कर लिया हूँ। तो इसे अच्छे से हिलाकर लगभग 10 मिनट के लिए हम एक्टिवेट होने के लिए रख देंगे। तो ये चलिए थोड़ी सी दालचीनी इसमें हम ऐड कर लेंगे। ये कुछ लौंग है। चलिए 2-3 इलायची इसमें ऐड कर लेंगे। बाद में थोड़ी सी फिटकरी इसमें हम ऐड करेंगे। तो चलिए थोड़ी सी डालना है, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अच्छे से बाद में इसको घोल लेंगे। तो देख सकते हैं जो हमारा खमीर है वो अच्छे से एक्टिव हो चुका है, मतलब इसमें काफ़ी अच्छे से बबल आ चुके हैं। तो लगभग इसको 10 मिनट हो चुके थे। तो चलिए लगभग 500 ग्राम हमने गुड़ लिया है। तो गुड़ को पीस लेना है किसी तरह से। तो देखिए मैं इसे ऐसे ही पत्थर से बारीक कर ले रहा हूँ। इसे छोटे छोटे पीसेस करके जार में डालना होता है ताकि ये अच्छे से घुल जाए इसमें। तो चलिए इसे जार में ऐड कर लेते हैं। चलिए इसे घोल लेते हैं फिर से। थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे।
बाद में हम इसको लगभग 8 या 15 दिन के लिए फर्मेंटेशन के लिए रख देंगे, क्योंकि लगभग 8 या 15 दिन लगते हैं इसको, तो हम 8 दिन के लिए रखेंगे। तो ये जुगाड़ यूज़ कर रहे हैं हम, आप चाहे तो फर्मेंटेशन ट्यूब यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हम इसे 8 दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो देखिए 2 दिन बाद इसमें कुछ इस तरह से प्रक्रिया हो रही है, यानी बबल्स काफ़ी अच्छे से नज़र आ रहे हैं हमें। तो इसका मतलब है कि फर्मेंटेशन हमारा जो है अच्छे से हो रहा है। अभी हम 8 दिन बाद देखेंगे तो देख सकते हैं कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, इसका जो कलर है काफ़ी बदल चुका है, मतलब जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए इसे आप डिस्टिल करेंगे और इसका जो ethenol और जो मेथनॉल आएगा और इन सबको अलग कर लेंगे डिस्टिल के ज़रिए। तो चलिए इसे डिस्टिल कर लेते हैं। तो छान लेंगे पहले इसे अच्छे से हम, इसे छानना ज़रूरी होता है, नहीं तो ऐसे ही डालेंगे तो ये जो इसका जो कलर है ethenol का वो थोड़ा भूरे रंग का आएगा। छानने से जो कलर है, जो ethenol का कलर है वो काफ़ी अच्छा आएगा। चलिए कुकर को बंद कर लेंगे। अभी हम इसे देख सकते हैं कॉपर पाइप यूज़ कर रहे हैं हम डिस्टिल के लिए। कॉपर का पाइप जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। तो देखिए इस तरह से इसकी कॉइल बनाने लिए है, तो कॉइल बनाएंगे तो जो है वो काफ़ी अच्छे से वर्क करेगा। तो चलिए थोड़ा सा प्लास्टिक का पाइप इसमें जोड़ेंगे हम कनेक्ट करने के लिए। उसे धो लेना है, सैनिटाइज कर लेना है अच्छे से। ओके, तो अभी यहाँ पे हम उसको तार से पैक कर लेंगे। आपके पास टाई है तो ठीक है, नहीं तो तार से पैक कर लीजिए ताकि एयर लीक ना होगा इससे। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमने सेटअप किया है इसका। और हम इंडक्शन कुकर यूज़ कर रहे हैं और इंडक्शन चूल्हा यूज़ कर रहे हैं। तो आप चाहे तो गैस का यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम इससे फुल टेम्परेचर पे जलाएंगे। जब इसमें से हमें बबल नज़र आएंगे तो हम इसका जो टेम्परेचर है वो कम कर देंगे। तो देख सकते हैं एक खाली वाइन की बॉटल है हमारे पास, वो हम यूज़ करेंगे इसमें। और कुछ इस तरह से इसका हमने सेटअप किया है। तो देखिए इसमें थोड़ा सा बर्फ़ डालना ज़रूरी होता है, नहीं तो ठंडा पानी भी चल जाता है इसमें, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो देखिए कुछ समय बाद अच्छे से बबल इसमें हमें नज़र आ रहे हैं।
देखिए प्रोसेस जो स्टार्ट हो चुकी है और जो ethenol है अभी जो आएगा ये मेथनॉल होगा थोड़ा सा, तो इसे हम फेंक देंगे, ये अच्छा नहीं होता है, तो थोड़ा सा फेंक दिया हूँ मैं। और अभी जो ये है प्योर है, ethenol है, तो ये इसका हम सैनिटाइज़र बना सकते हैं। तो चलिए इसे हम जला के देखेंगे, फ्लेम चेक करेंगे इसकी। तो देखिए फ्रेंड्स, जो फ्लेम है वो काफ़ी हद तक ब्लू है, लेकिन हम इसे फिर से डिस्टिल करेंगे तो ये जो थोड़ा बहुत रेड आ रहा है इसमें, ये पूरा चल जाएगा। थोड़ा इनप्योर है अभी ये, लेकिन वैसे इसे ज़रूरत नहीं है, चल जाता है। तो चलिए थोड़ा सा बर्फ़ ऐड कर लेते हैं। तो देख सकते हैं जो बॉटल है वो लगभग भर चुकी है। तो देखिए लगभग 375 ml के आसपास ethenol हमें जनरेट होके मिला है। तो उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। और कौन सी वीडियो देखना है नीचे कमेंट करें। ठीक है फ्रेंड्स, बाय बाय।